दोस्तों, क्या आपको पता है इंडिया में 21 ऐसे फ्लेक्सी कैप फंड्स हैं जिन्होंने आपसे एक तगड़ा एक्सपेंस रेशियो तो लिया है, मगर अपने बेंचमार्क को भी नहीं बीट कर पाए हैं। ये रिसेंटली लॉन्च किए हुए फंड्स को अगर हम इग्नोर करें तो मार्केट में इस समय 44 फ्लेक्सी कैप फंड्स है और उसमें से 21 फंड्स यानी कि लगभग 50% फंड ऐसे हैं जिन्होंने अपने बेंचमार्क को बीट नहीं किया है। एंड सीरियसली गाइस, ये एक बहुत ही सैड रियलिटी है। म्यूचुअल फंड हाउसेस अक्सर अपने 5 स्टार रेटिंग की या फिर अपने पास्ट परफॉर्मेंस की बात करते रहते हैं, लेकिन इन सब फंड्स को आपस में कोई कंपेयर ही नहीं करता। इसीलिए दोस्तों, जब मुझे मेरा खुद का पैसा इन्वेस्ट करना है तो मुझे कौन सा म्यूचुअल फंड चूज करना चाहिए, यही क्वेश्चन का आंसर मैं ढूंढ रही थी। मतलब मैं ऐसी ही हवा में तो डिसाइड नहीं कर सकती, right? I want a solid mathematical comparison between all the mutual funds and then let's see कि कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जो एलिमिनेट हो जाता है और कौन से आखिर तक सर्वाइव कर पाता है। मगर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ध्यान रखना कि ये मैंने खुद के लिए किया हुआ एनालिसिस है, ये कोई भी फाइनेंशियल रिकमेंडेशन नहीं है। किसी भी फंड में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को ज़रूर कंसल्ट कीजिए। दोस्तों, इस वक्त मार्केट में जो जो फ्लेक्सी कैप फंड्स है इन्हें मैंने एक एक्सेल शीट में लिया है। अब इस लिस्ट में कुल मिलाकर 63 फ्लेक्सी कैप फंड्स है, मगर इनमें retirement funds, passive funds, fund of funds या फिर चाइल्ड प्लान्स को हमने इंक्लूड नहीं किया है। अगर आपको कोई स्पेसिफिक कैटेगरी को एनालाइज करना है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, हम उसका एनालिसिस ज़रूर करेंगे। चलिए अब बचे हुए फंड्स को एनालाइज करते हैं। बाय द वे, इस कैटेगरी में फ्लेक्सी कैप के साथ साथ फोकस म्यूचुअल फंड्स भी हमने कंसिडर किए हैं। तो जब भी हम कोई भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं, what is the first thing we want? Returns. Yes, of course, returns बहुत इंपॉर्टेंट है, बट सिर्फ 1, 3 या 5 साल का रिटर्न देखना काफ़ी नहीं है। आपको फ्लेक्सी कैप का परफॉर्मेंस अगेंस्ट इट्स इंडेक्स देखना बहुत ज़रूरी है। मेरा मतलब है कि हमें एक पर्टिकुलर फंड ने उसके बेंचमार्क के कंपैरिजन में कैसा परफॉर्म किया है वो देखना बहुत ज़रूरी है। अब इस केस में हमारा जो बेंचमार्क है वो है निफ्टी 500, तो हमें ऐसा फंड चाहिए जो कम से कम निफ्टी 500 को बीट कर सके। नहीं तो दोस्तों एक तगड़ा एक्सपेंस रेशियो देने का क्या ही फ़ायदा है, इससे अच्छा तो हम निफ्टी 500 में ही इन्वेस्ट करते, राइट? सो दोस्तों, बेंचमार्क से कंपेयर करना है तो हमें अल्फा को कंसिडर करना चाहिए। अल्फा पिछले 3 साल के रिटर्न्स के हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है। तो हर वो म्यूचुअल फंड जिससे तीन साल हो चुके हैं, उसका अल्फा हमें मिल जाता है एनालाइज करने के लिए। तो जो जो फंड्स नए हैं उन्हें हम टेम्पररीली निकाल देते हैं क्योंकि वो नए हैं और उनके रिस्क पैरामीटर्स अवेलेबल नहीं है। सो दोस्तों अल्फा, ये अल्फा एग्जैक्टली है क्या? अल्फा सिंपली आपको बताता है कि इंडेक्स के कंपैरिजन में उस फंड ने कितने ज़्यादा या कितने कम रिटर्न्स दिए हैं। जैसे कि for example H D F C flexi cap fund का अल्फा 6.92 है अगर, तो इसका मतलब ये है कि इसने इंडेक्स के कंपैरिजन में 6.92% ज़्यादा रिटर्न्स दिए हैं। वही एक्सिस फ्लेक्सी कैप फंड का अल्फा माइनस फोर पॉइंट थ्री सेवन है, यानी कि इस फंड ने इंडेक्स से 4.37% कम रिटर्न्स दिए हैं। So back to our Excel sheet, हमने सभी फ्लेक्सी कैप फंड्स के अल्फा को लिस्ट डाउन किया और उन्हें हाईएस्ट टू लोएस्ट सॉर्ट किया। अब दोस्तों जिन फंड्स का अल्फा जीरो के नीचे है हमने उन्हें रेड कर दिया है क्योंकि ये वो फंड्स हैं जिन्होंने हमसे एक्टिव म्यूचुअल फंड का एक्सपेंस रेशियो तो लिया है लेकिन अपने इंडेक्स को बीट नहीं कर पाए हैं ये। सो 44 फंड्स में से 21 Mutual Funds तो पहले ही अल्फा के ही राउंड में एलिमिनेट हो गए हैं। बाकी फंड्स का एवरेज अल्फा 4 है। सो जिन फंड्स का अल्फा 4 से कम है उन्हें हमें येलो करना है, सेटिस्फैक्ट्री है यानी कि। वही दोस्तों फिर से अगर हम बाकी फंड्स का एवरेज ले तो वो आठ है, सो अबाउ एट इज एक्सेलेंट यानी कि डार्क ग्रीन, और फोर टू एट के बीच में गुड यानी कि लाइट ग्रीन कर देते हैं बिकॉज इन्होंने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं मगर ये एक्सेलेंट से थोड़े से कम है। मगर सिर्फ रिटर्न्स ही देखना काफ़ी नहीं है, राइट? रिटर्न्स के साथ साथ हमें उस फंड की वॉलेटिलिटी भी कंसिडर करनी चाहिए क्योंकि हमें वो फंड्स भी नहीं चाहिए जो इंडेक्स से ज़्यादा उछल कूद करते हैं। तो इंडेक्स के कंपैरिजन में वॉलेटिलिटी मेजर करना बहुत ज़रूरी है, जिसे मेजर करते हैं हम बीटा से। इंडेक्स का बीटा वन कंसिडर किया जाता है। अगर किसी म्यूचुअल फंड का बीटा वन से ज़्यादा है तो वो इंडेक्स से ज़्यादा वोलेटाइल है, वही अगर वन से कम है तो इंडेक्स के कंपैरिजन में ये कम वोलेटाइल है। तो अब हमें ऐसे फंड चाहिए जिसका बीटा वन से कम हो। तो अब हम बीटा को स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट सॉर्ट करते हैं और वो सब फंड्स जिनका बीटा वन से ज़्यादा है उन्हें रेड कर देते हैं। फिर बचे हुए फंड्स का एवरेज बीटा पॉइंट एट नाइन है तो हमने पॉइंट एट नाइन मगर वन से कम को येलो कर दिया है। सिमिलरली बचे हुए फंड्स का एवरेज लेके लाइट और डार्क ग्रीन मार्क कर दिया है। मगर दोस्तों सिर्फ वोलेटिलिटी भी देखना काफ़ी नहीं है, हमें ये भी देखना चाहिए कि इस फंड ने जितने भी रिटर्न्स दिए हैं उसके लिए उस फंड ने कितना रिस्क लिया है, और इसे हम मेजर करते हैं शार्प रेशियो से। शार्प रेशियो जितना ज़्यादा उतना बेटर होता है, मगर शार्प रेशियो अगर एक से कम है तो इसका मतलब है कि उस फंड ने रिस्क अच्छी तरीके से मैनेज नहीं की है, इसीलिए वन से कम शार्प रेशियो को रेड मार्क करेंगे। सिमिलरली बचे हुए फंड्स का एवरेज लेते हुए येलो, लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन मार्क कर दिया है मैंने। और अब हम अगर सभी रेड पैरामीटर्स वाले फंड को फिल्टर आउट कर देंगे तो हमारे पास बचते हैं 21 फंड्स।
Not bad not bad लेकिन हमें एक स्टेप और ऊपर जाना है। अब जितने भी पैरामीटर्स येलो है वो अच्छे फंड्स तो है, लेकिन हमें अगर एक ही फंड चूज करना है तो हम सेटिस्फैक्ट्री पे क्यों रुके, इसीलिए let's eliminate all the yellows. और अब हमारे पास बचते हैं सिर्फ दो funds, Parag Parikh flexi cap fund और H D F C focused thirty fund. इन दोनों फंड्स ने रिसेंटली बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया तो है, मगर क्या हमें सिर्फ रीसेंट परफॉर्मेंस ही देखना चाहिए? ऑफ कोर्स नहीं दोस्तों, हमें इन दोनों ही फंड्स का पिछले पाँच सालों का रोलिंग रिटर्न निकालना है, यानी कि इन फंड्स में हमने कभी भी इन्वेस्ट किया तो एग्जैक्टली पाँच साल बाद हमें कितने रिटर्न्स मिलते, और इनके रोलिंग रिटर्न्स को कंपेयर करने के लिए हमने निफ्टी 50 को भी लिया है। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि H D F C focus thirty ने रिसेंटली बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है। अगर हम इसका हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस देखेंगे तो यहाँ इस पूरे पीरियड में उसने निफ्टी 50 को भी बीट नहीं किया है। मगर इन सेम टर्म्स पर अगर हम पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड को एनालाइज करें तो ना सिर्फ इसने रिसेंटली मगर कंसिस्टेंटली पूरे लाइफ टाइम में निफ्टी 50 को बीट किया है, तो हम H D F C focus thirty को भी एलिमिनेट कर सकते हैं। और हमारा आज का विनर है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड। लेकिन दोस्तों ये तो फंड उन लोगों के लिए है जो रिस्क और रिटर्न दोनों को मैनेज करना पसंद करते हैं। मगर आज के इस लिस्ट में हम एक ऑनररी मेंशन तो ज़रूर करेंगे उस फंड का जिसका अल्फा यानी कि रिटर्न्स सबसे ज़्यादा है। मैं बात कर रही हूँ क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड की। अगर आप इसके सभी पैरामीटर्स देखेंगे तो ये अच्छे हैं एक्सेप्ट बीटा यानी कि वोलेटिलिटी। ये निफ्टी से भी ज़्यादा वोलेटाइल है, इसके लिए पहले ही ये एलिमिनेट हुआ है। साथ ही में दोस्तों इसका टर्नओवर रेशो भी अगर आप देखोगे तो ये बहुत ज़्यादा है, यानी कि ये अपने पोर्टफोलियो में जो stocks है वो बहुत ज़्यादा लेते और बेचते रहते हैं। तो अगर आप वोलेटिलिटी और stocks को बाय एंड होल्ड की स्ट्रैटेजी पसंद करते हो तो probably this fund is not for you. लेकिन दोस्तों ध्यान रखना कि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये बस मेरा एनालिसिस है जो मैंने खुद के लिए किया है। मगर दोस्तों ये तो रहा आज का वीडियो फ्लेक्सी कैप फंड के लिए। आपको कौन से म्यूचुअल फंड का नेक्स्ट डिटेल एनालिसिस चाहिए हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताना बिल्कुल भी मत भूलिए कि आपने किस फ्लेक्सी कैप फंड में इन्वेस्ट किया है, क्या उसने निफ्टी 50 को बीट किया है या नहीं।